हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज बनाने जा रहे हैं एक फंदा door mat की एकदम न्यू और खूबसूरत सी डिज़ाइन। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए बनाते हैं। देखिए इस तरीके से हम पहले एक नोट लगा लेंगे और यहीं से हम खूबसूरत सा डिज़ाइन door mat रेडी करेंगे। एकदम न्यू डिज़ाइन है। इस तरीके से एक बार घुमाएंगे और यहाँ से एक फंदा बढ़ा लेंगे। अब यहाँ से हम लगाएंगे नेक्स्ट कलर। इस तरीके से नेक्स्ट कलर लगाएंगे। ये देखिए अब यहाँ पे हम एक फंदा किनारे से नहीं बढ़ा सकते, तो अब यहाँ से हम बीच से एक फंदा इस तरीके से बढ़ा लेंगे। अब देखिए हमारे फंदा बढ़ गया। अब यहाँ से हम पलट लेंगे और इस तरीके से फिर से एक बार घुमाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ से फिर से एक बार गोल राउंड घुमाएंगे। अब इसको आगे करेंगे और इस फंदे को हम पीछे की साइड लाएंगे। अब यहाँ से वाइट को वाइट से बुनेंगे, इस तरीके से पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ से फिर से हम एक बार इस तरह पलट लेंगे और इन फंदों को बुनेंगे। अब यहाँ से हम वाइट को वाइट से बुनेंगे। पहले फंदों को हम ध्यान से बनाएंगे, नहीं तो गलत हो जाता है। तो यहाँ से ध्यान से बनाइए। अब देखिए यहाँ पे हम इन इसको एक बार फिर से राउंड करेंगे और सफ़ेद को सफ़ेद से और रेड को रेड से बुनेंगे। अब ये देखिए इस तरफ तो हम ये उल्टी साइड है तो इसी तरीके से घुमा लेंगे और यहाँ पे इन फंदों को ऐसे ही बुनेंगे। अब देखिए इस तरीके से। अब यहाँ से फिर से एक बार घुमाएंगे और बुन लेंगे यहाँ से। अब इसको इस तरह से बुनेंगे। ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल न्यू डिज़ाइन है तो इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो यहाँ से अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और थोड़ा सा वॉच करें। इस आप लोग बिल्कुल वॉच नहीं करते हैं, व्यूज़ बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, तो थोड़ा सा वॉच कीजिए आप लोग। तो इस तरीके से थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए। अब देखिए इतना हमारा door mat बन गया। अब यहाँ से फिर से हम इसे पलट लेंगे। अब इसी door mat में हम आपको door mat बनाना भी सिखाएंगे और छोटे बच्चों का मोजा कैसे बनाया जाता है वो भी सिखाएंगे। एक फंदे से मोजा कैसे बनेगा, अगर आपको सीखना है तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, मैं आपको पूरा मोजा बना के सिखा दूंगी। क्योंकि ठंडियाँ आ गई, ठंडियों में अगर आपको door mat नहीं, शूज़ मोजे बनाने हैं बच्चों के, वो भी बता दीजिए, बना देंगे।
तो ये देखिए इस प्रकार से अब यहाँ से पलट लेंगे, फिर से एक फंदा बढ़ाएंगे इस तरीके से। अब इस धागे को इसमें इस तरीके से, क्योंकि उल्टी साइड है तो इस तरफ पलटना नहीं है आपको, उसी धागे में आराम से बुन लेना है। यहाँ से पलट लेंगे। अब फिर से एक बार गोल राउंड शेप देंगे इस तरीके से। तो अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो को वॉच कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ आप हमारे साथ जुड़ जाते हैं तो आपको डेली एक वीडियो, एक न्यू डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर वीडियो अच्छा लगे हो तो, नहीं तो मत कीजिए। चलिए इस तरह से अब यहाँ से हम फिर से गोल राउंड करेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो फंदा दूसरे तरीके से भी बढ़ा सकते हैं बीच से, लेकिन अगर इस तरीके से बढ़ाएंगे तो जिसको बिल्कुल बुनना नहीं आता वो भी बुन सकता है, क्योंकि ये इजीली एकदम इजी तरीका है। इस तरीके से अच्छे से बनाया जा सकता है और आप फंदा भी बढ़ा सकते हैं। अगर न्यू है तो भी बढ़ा सकते हैं, अगर आता है तो भी बढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसलिए बता रहे हैं जिसको नहीं आता है वो भी अच्छे से बना सके अगर बनाना चाहता है तो। तो इस तरीके से आप इजी तरीके से चाहे जितना बड़ा उतना door mat आप इस एक फंदे से जितना चाहे उतना बड़ा बना सकते हैं, कलरफुल बना सकते हैं। जैसे कि आपने इस तरीके से बनाए और बनाने के बाद इसी तरीके की चार पांच टिक्कियाँ और बना लें door mat, उन सभी को एक साथ में ज्वाइंट कर दें कलर पे, कलर में ला के कौन से कलर पे कौन सा करना है। तो इस तरीके से जिस तरह आपको अच्छा लगे उस तरह से कलर के पास आप रख के उसको सिलाई कर दीजिए। door mat काफ़ी सुंदर सा बन के रेडी होगा। तो इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो अब देखिए अगर हम यहाँ पे आपको छोटा सा बना के दिखा रहे हैं तो अब यहाँ पे हम देखिए ये हमारा रेड है, तो अब यहाँ पे हम ऑरेंज लगा लेंगे इस तरीके से ऑरेंज लगा लेंगे। अब यहाँ पे हम ऑरेंज लगाएंगे और देखिए जहाँ ऑरेंज लगा हुआ है वहाँ पे हम वाइट लगा लेंगे। इस तरीके से कलर को चेंज कर देंगे। आगे की डिज़ाइन देखिएगा ध्यान से कैसे बनाना है। अब यहाँ से क्योंकि आपको इसी में हम सॉक्स भी बना के दिखाएंगे और door mat भी, दो चीज़ें एक साथ ही दिखाएंगे, ताकि आपको अगर सॉक्स बनाना है तो आप कमेंट करिए, तो मैं आपको अच्छे से बना के सिल के कायदे से दिखा दूंगी। तो इस तरीके से पलट लीजिए। अब यहाँ से जो ऑरेंज है उसको ऑरेंज में बुनिए, जो वाइट है उसको वाइट में बुनिए। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे करना क्या है, ऐसे बुनना ही नहीं है बल्कि ध्यान से देखना है कि आपको क्या करना है। इस तरीके से बुनेंगे। अब हमने इस साइड से फंदा घटा दिया ताकि हमारा ये जो नोक है आराम से बन जाए। अब देखिए यहाँ पे फिर से दो का एक करेंगे और इस तरीके से यहाँ पे बुनाई करेंगे। इन फंदों को इस तरफ से बुनना है और इसे इस तरह से आगे करेंगे। अब वाइट को वाइट से बुनेंगे। यहाँ पे। तो आपको हमारे door mat कैसे लगते हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो मैं अगर समझ में नहीं आ रहा तो भी आप कमेंट करके बताइए, हम आपको और अच्छे से समझाने की कोशिश करेंगे। तो इस तरीके से किनारे से दो का एक करेंगे और बाकी फंदों को वाइट को वाइट से और ऑरेंज को ऑरेंज से बुनेंगे इस तरीके से। ये देखिए यहाँ से आसानी से इस तरीके का door mat आप बना सकते हैं। और ये door mat जब आप पुरानी साड़ी चुन्नी से किसी से भी बनाएं, चाहे तो वूल से बनाएं, किसी चीज़ से भी बना सकते हैं। ये door mat काफ़ी टाइम लॉन्ग टाइम तक चलते रहते हैं, क्योंकि रेडीमेड लेके आओ तो वो मार्केट के ख़राब हो जाते हैं। तो आप इन्हें इजीली घर पे बना भी सकते हैं सुंदर सा, और देखिए आपके चाहे पैसे भी बच जाएंगे। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो अच्छे से बन जाएगा। आप देखिए यहाँ से हम फिर से इन फंदों को दो का एक करेंगे। इस तरीके से बाकी फंदों को हम वाइट से बुनेंगे। अब यहाँ से हम पलट लेंगे। ये देखिए हमने इस ये फंदे पलट लिए। अब यहाँ से फिर से हम दो का एक करेंगे इस तरीके से।
आगे की साइड लेंगे। अब ये देखिए हमारे एक ये एक ये दो फंदे बचे, तो अब इसे हम क्या करेंगे, वाइट से उतार देंगे इस तरीके से। आप चाहे तो ऑरेंज से उतारें, चाहे वाइट से, एक कलर आप ले सकते हैं, चाहे जो लें। तो इस तरीके से उतारेंगे। ये देखिए हमने नोट लगा ली। ये देखिए हमारा door mat इस तरीके से, इसी डिज़ाइन से आप चाहे जितना बड़ा चाहे उतना बड़ा आप बना सकते हैं। और इसी तरीके से चार पांच बना लीजिए, एक इस साइड पे जोड़ दीजिए, एक इस साइड पे, एक इस साइड पे, एक इस साइड पे, तो आपका और बड़ा door mat और सुंदर सा बन जाएगा। अब इसमें देखिए सॉक्स कैसे बनाने, इतना छोटा सा है, इसी में आपको बताए दे रहे हैं। तो इस तरीके से आप इसे मोड़ लीजिए उल्टी साइड से और यहाँ पे सिलाई कर दीजिए और यहाँ से थोड़ा सा सिलाई करके यहाँ पे इतनी इतना सिलाई कीजिए और यहाँ पे आके इतना। आप यहाँ से जब पलट देंगे तो इस तरीके से ये पैर डाल के यहाँ से सॉक्स आपका बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से।